Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो आज हम करेंगे rajasthan ke प्रमुख महल। तो देखिए लास्ट वीडियो हमने दुर्गों के बारे में पढ़ा, मंदिर के बारे में पढ़ा, तो आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। और यदि आप लोग वीडियो को बहुत अच्छे से देख रहे हैं और उसके बाद आप नोट्स उठाकर खुद उसको पढ़ रहे हैं तो आपको चीज़ें बहुत जल्दी याद हो जाएंगी, क्योंकि एक बार चीज़ों को यदि सुन लिया जाता है और वही चीज़ें जो है वो लिखावट में हमें सामने मिल जाती हैं और हम खुद उसको पढ़ते हैं तो वह चीज़ हमें बहुत जल्दी याद होती है। तो इस चीज़ को आप मानिए, जो भी वीडियो आप सुनते हैं उसको आप नोट्स में भी पढ़िए, जिससे कि वो आपको ऐसे लगेंगे कि आपने ही ये लिखे हैं। ठीक है, तो बहुत ही मेहनत से ये नोट्स जो हैं वो आप लोगों तक पहुंच रहे हैं, इसका फायदा उठाना है। नोट्स जो हैं रखने नहीं है, ऐसा नहीं सोचना है कि बाद में कर लेंगे। जो ऐसा सोचते हैं तो उनका काम जो है वो सही नहीं रहता है और चीजें इकट्ठी हो जाती हैं तो परेशानी होती है, कौन सी चीज पहले पढ़ें कौन सी बाद में पढ़ें। तो चलिए rajasthan के प्रमुख महलों के बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले जानिए कि rajasthan में राजपूतों के राज्य जैसे जैसे स्थापित होते गए तो राजभवनों का निर्माण भी होने लगा। तो स्टार्टिंग में जो राजमहल थे वो बिल्कुल सिंपल तरीके से बना करते थे। छोटे-छोटे कमरे होते थे और उनके छोटे कमरों के छोटे दरवाजे होते थे, खिड़कियां ये लोग नहीं बनाते थे। ठीक है, और जैसे गांव में आंगन टाइप में होता है ऐसे ही ये लोग आंगन बनाकर जो है उन कमरों को उनसे जोड़ दिया करते थे। तो इस टाइप के जो स्टार्टिंग में महल बनते थे। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया, मध्यकाल आया, तो राजपूत शासकों की आर्थिक स्थिति जो है वह भी अच्छी होने लगी। तो भाई आर्थिक जो समृद्धि होगी तो क्या होगा कि वहां पर पैसा जो है वो लगाया जाएगा। तो इसी तरीके से महल जो छोटे होते थे वो अब बड़े बनने लगे, बहुत अच्छे तरीके से उनको सजाया जाने लगा। और जब राजपूत शासकों का दिल्ली सल्तनत के शासकों से संपर्क होता है, मुगलों के साथ संपर्क होता है, मुगलों से वैवाहिक संबंध होता है, तो इसका असर जो है इनके महलों पर भी पड़ता है। यहाँ महलों के स्थापत्य पर भी ये चीज दिखाई देती है, क्योंकि जो मुगल थे उनके जो महल होते थे किस तरीके के होते थे, वो उनके जो महल होते थे उनमें मेहराब, गुंबज, बेल बूटे, संगमरमर का प्रयोग, बाग बगीचे, फव्वारे, ये सब वो लोग वहां पर बनवाते थे। तो ऐसे ही यहाँ राजपूत शासकों ने भी बनवाने स्टार्ट कर दिए थे। तो चलिए अब हम नोट्स के द्वारा पढ़ते हैं कि कौन सा महल जो है किसने बनवाया और वह कहाँ पर है। तो यहाँ पर एक तो ये याद रखना है, ये पूछा जाता है कि कौन सा महल जो है किस जिले में है, किसने बनवाया था और उसकी या एक दो विशेषता जो है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रहती हैं वो चीज याद रखनी है। ठीक है, विजय मंदिर पैलेस, ये कहाँ है? अलवर ज़िले में है और यह विजय सागर झील के किनारे ही बना हुआ है। एक जहाज़ की आकृति में यह निर्मित है और इसका निर्माण खुद महाराजा जय सिंह ने 1918 ईस्वी में करवाया था। तो विजय मंदिर महल जो है वो rajasthan में अलवर से लगभग 10 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और पास में ही शाही निवास भी है और स्थापत्य कला सौंदर्य के लिए ये पैलेस जो है वो जाना जाता है। इसमें लगभग जो है 105 106 जो है वो कमरे बने हुए हैं और जो बाहर की तरफ़ जो है एक बहुत बड़ा खूबसूरत सा बगीचा भी बना हुआ है। विजय सागर झील के किनारे जो है इस महल को खुद महाराजा जय सिंह ने बनवाया था 1918 ईस्वी में। तो ये चीज़ याद रखेंगे। विजय मंदिर पैलेस कहाँ है? अलवर ज़िले में। एक और पैलेस है अलवर में ही, अलवर का लेक पैलेस जिसे बोलते हैं या जिसे सिल्ली सेठ महल भी बोलते हैं। और सिल्ली सेठ झील के किनारे झील की तलहटी में सेठ माता का मंदिर होने पर इस झील का नाम जो है सिल्ली सेठ झील रखा गया। तो देखिए, ये जो, ये समझिए ये क्या है, सिल्ली सेठ झील है, ठीक है। और ये झील जो है इसका नाम सिल्ली सेठ क्यों पड़ा, तो यहाँ इसकी तलहटी में सेठ माता का मंदिर है। तो सेठ माता का मंदिर होने पर झील का नाम जो है वो सिल्ली सेठ रखा गया। एक तो ये बात हो गई, ठीक है। दूसरी, सिल्ली सेठ झील जो है इसी के पास में ही सिल्ली सेठ महल जो है वो बना हुआ है और पर्यटक जो है वो भारी मात्रा में यहाँ पर आते हैं इस महल को देखने और इस सिल्ली सेठ झील को देखने के लिए। इस झील का निर्माण जो है महाराजा विनय सिंह ने अपनी रानी शीला के लिए करवाया था। तो ये अलवर का लेक पैलेस है और सिल्ली सेठ झील के किनारे बना हुआ है। झील की तलहटी में सेठ माता का मंदिर होने पर इस झील का नाम सिल्ली सेठ रखा गया। निर्माण किसने करवाया? विनय सिंह ने करवाया अपनी रानी शीला के लिए। तीसरा जो महल है सावन भादो महल, यह कहाँ है? शाहबाद दुर्ग बारां ज़िले में है, ठीक है। एक और स्थान है सावन भादो स्थान, जिसे मैंने नोट में लिख दिया है। यह स्थान है अचलगढ़ दुर्ग सिरोही में, ठीक है, याद रखेंगे। महाराणा कुंभा और उदा की पत्थर की मूर्ति बनी हुई है इस स्थान पर। तो महल अलग है सावन भादो महल, और सावन भादो जो स्थान है वह अलग है, यह सिरोही में है और महल कहाँ है? बारां ज़िले में है।
तो एग्जाम में आपके यही पूछा जाएगा, विजय मंदिर पैलेस कहाँ है? अलवर जिले में है। किसने बनवाया? महाराजा जय सिंह ने। याद रखेंगे, विजय सागर झील के ही किनारे। और अलवर का जो लेक पैलेस है वह सिली सेठ झील के किनारे है। किसने बनवाया? महाराजा विनय सिंह ने बनवाया। ठीक है, तीसरा हमने क्या पढ़ा कि सावन भादो महल कहाँ है? शाहबाद दुर्ग बारा में है। तो ये तीन महल जो है वो आपको अभी ही याद हो गए होंगे। नेक्स्ट देखिए, फोर नंबर पर महल है एक थम्बिया महल और यह महल डूंगरपुर जिले में है। अभी हम आगे एक और महल देखेंगे, एक थंबा महल, ठीक है, और वो महल जो है वो मंडोर जोधपुर में है। तो ये जो एक थम्बिया महल है यह डूंगरपुर में है और यह मूलतः तीन मंजिला शिव मंदिर है। इसका निर्माण जो है वो शिवनाथ सिंह ने करवाया था शिव ज्ञानेश्वर विद्यालय के रूप में और यह गैब सागर झील के किनारे है। तो तीन पॉइंट याद रखेंगे, एक थम्बिया महल डूंगरपुर में है, शिवनाथ सिंह ने बनवाया और गैब सागर झील के किनारे है। वहीं पर एक और जो महल है जिसका नाम है एक थंबा महल, जिसे हम प्रहरी मीनार भी कहते हैं, जो कि मंडोर में यानी जोधपुर में है और यह एक खंबे पर निर्मित है, ठीक है, और इसका निर्माण महाराजा अजीत सिंह ने करवाया था। तो याद कैसे रखेंगे एक थम्बिया और एक थंबा महल को? हम भूल सकते हैं एग्जाम में, तो इस तरीके से याद रह जाएगा कि थम्बिया जो है उसमें कितने शब्द हैं, उसमें देखिए चार शब्द हैं, ठीक है, और डूंगरपुर जो है उसमें पांच शब्द हैं, यानी कि चार और पांच शब्द हैं। वहीं पर थंबा और मंडोर इसमें तीन तीन शब्द हैं, तो छोटे के साथ जो है वो छोटा, ठीक है, और थम्बिया और डूंगरपुर बड़े के साथ में बड़ा। ऐसे थोड़ा सा याद रख पाएंगे आप लोग एग्जाम में यदि आप भूल जाएं, ठीक है। थंबा जो है वह छोटा है शब्द, तो मंडोर भी छोटा है, साथ में ही है, और थम्बिया जो है बड़ा है तो डूंगरपुर भी बड़ा। नेक्स्ट है बीजोलाई के महल जोधपुर जिले में है और इसका निर्माण महाराजा तख्त सिंह ने करवाया था। ये महाराजा तख्त सिंह कौन है? जो कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में किसके साथ थे? अंग्रेजों के साथ थे और मारवाड़ के शासक थे। महाराणा तख्त सिंह जो है वो मारवाड़ के शासक थे, ठीक है। और कुशाल सिंह की जो सेना होती है उसके साथ जो है इनका युद्ध भी होता है, जब हमने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को पढ़ा था। तो इन्हीं राजा ने करवाया था बीजोलाई के महल का निर्माण। क्यों करवाया था? इन्होंने शिकार गृह के लिए इस महल का निर्माण करवाया था। तो एग्जाम में पूछा जा सकता है कि महा-, महाराजा जो तख्त सिंह हैं इन्होंने बीजोलाई के महल का निर्माण जो है क्यों करवाया था? तो शिकार गृह के लिए करवाया था।
राई का बाग पैलेस जोधपुर ज़िले में है, राई का बाग पैलेस। इसका निर्माण हाड़ी रानी जसवंत दे ने करवाया था। तो ये वही हाड़ी रानी है जिनके पति थे जसवंत सिंह। अठारह ईस्वी में महर्षि दयानंद सरस्वती ने यही उपदेश दिया था राई का बाग पैलेस में। और इस समय जो महाराजा थे वह जसवंत सिंह सेकंड थे। अब यहाँ पर एग्जामिनर आपको कंफ्यूज कर सकता है, इंपॉर्टेंट हैं ये दोनों ही लाइनें। ऐसे पूछ सकता है कि राई का बाग पैलेस जो है यहाँ पर महर्षि दयानंद सरस्वती ने अठारह ईस्वी में उपदेश दिया था, तो उस समय महाराजा कौन थे? तो याद रहेगा आपको कि राई का बाग पैलेस जो है इसका निर्माण जो है किसने करवाया था? महाराजा जसवंत सिंह की जो रानी थी हाड़ी रानी जसवंत दे ने, ठीक है। तो यहाँ पर ये जसवंत सिंह प्रथम है, तो ये ना करके आपको क्या करना है आंसर, महाराजा जसवंत सिंह सेकंड। इनके समय में दयानंद सरस्वती यहाँ आते हैं और यहाँ पर उपदेश देते हैं अठारह ईस्वी में। नेक्स्ट जो पैलेस है, महल जो है, वह है जोधपुर का उम्मेद भवन पैलेस। इसका निर्माण महाराजा उम्मेद सिंह ने करवाया था। तो निर्माणकारी जो हैं याद रहेंगे, निर्माणकर्ता उम्मेद सिंह हैं उम्मेद भवन पैलेस के। इन्होंने इसका निर्माण अकाल राहत कार्य के लिए करवाया था। तो 1928 से प्रारंभ होता है और 1940 तक इसका निर्माण किया जाता है। तो बहुत ही अच्छे कार्य के लिए महाराजा उम्मेद सिंह ने इस पैलेस का निर्माण करवाया था। आपने यदि नहीं देखा है तो जोधपुर में देखिएगा, बिल्कुल जैसे कि ताजमहल है, आगरा का जो ताजमहल है, इसी तरीके से दिखाई देता है उम्मेद भवन पैलेस। तो विश्व का सबसे बड़ा आवासीय महल है कौन सा? उम्मेद भवन पैलेस। याद रखेंगे इस लाइन को, पूछा जा सकता है विश्व का सबसे बड़ा आवासीय महल जो है कहाँ पर है? जोधपुर में है। इसे छीतर पैलेस भी कहते हैं। छीतर के पत्थर जोधपुरी लाल पत्थरों से ये निर्मित है, इसी वजह से इसे छीतर पैलेस कहा जाता है। यहाँ पर घड़ियों का संग्रहालय भी है, ठीक है। तो देखिए जो भी पॉइंट आपके एग्जाम में आने वाले हैं, बस मैंने यहाँ पर केवल वही लिखे हैं, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं लिखा है ताकि आपको परेशानी ना हो, ठीक है। तो इनको बिल्कुल एक एक लाइन जो है वो सभी आपको लर्न करनी है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो भवन है वह है अजीत भवन पैलेस। ये भी जोधपुर में है। तो जोधपुर के महल हमने देखे, एक थंबा महल, बीजोलाई का महल, राई का बाग पैलेस, उम्मेद भवन पैलेस और अजीत भवन पैलेस कहाँ पर है? जोधपुर में। तो साथ में ही याद रखिए, एक थंबा महल, बीजोलाई का महल, राई का बाग पैलेस, उम्मेद भवन पैलेस और अजीत भवन पैलेस सभी कहाँ पर हैं? जोधपुर में है। इसका निर्माण जो है वो मारवाड़ के प्रधानमंत्री अजीत सिंह ने महाराजा हनुमंत के लिए करवाया।
याद रखेंगे मारवाड़ के जो पीएम है अजीत सिंह, इन्होंने अजीत भवन पैलेस का निर्माण करवाया। तो यहाँ पर भी निर्माणकारी जो है कौन है? अजीत सिंह है इसी पैलेस की, ठीक है, और महाराजा हनुवंत के लिए करवाया था। देश का पहला हेरिटेज होटल है अजीत भवन पैलेस। याद रखेंगे कि हमने अभी क्या पढ़ा था, विश्व का सबसे बड़ा आवासीय महल कौन सा है? उम्मेद भवन पैलेस। वहीं पर देश का पहला हेरिटेज होटल कहाँ पर है? जोधपुर में है। कौन सा? अजीत भवन पैलेस है। तो नेक्स्ट देखिए बादल महल। अब देखिए कहीं के भी हम दुर्ग पढ़ते हैं तो वहां हम पढ़ते हैं कि यहाँ पर बादल महल बना हुआ है। तो कई दुर्गों में आपको बादल महल मिलेगा। यहाँ पर कुंभलगढ़ दुर्ग में जो बादल महल बना हुआ है, इसी महल में 9 मई 1540 को महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था। और ये चीज आपको पता भी है, कई बार मैंने आपको बताई भी है। दूसरा जो बादल महल है यह है कहाँ पर? बीकानेर का जो जूनागढ़ है इसमें बना हुआ है। और जूनागढ़ को हम बीकानेर दुर्ग के नाम से भी जानते हैं, जमीन का जेवर के नाम से भी जानते हैं। तो क्यों इस गढ़ को जमीन का जेवर कहा जाता है, इस किले को क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसके जो बादल महल है इसमें सोना और चांदी का काम होता है, तो यह प्रसिद्ध है, इसीलिए इसे जमीन का जेवर भी कहते हैं। अगला जो बादल महल है वह नागौर दुर्ग में है, नागौर में, ठीक है। और यह कलात्मक बादल महल कहा जाता है नागौर का। याद रखेंगे नागौर दुर्ग में जो बादल महल है उसे कलात्मक बादल महल कहते हैं। बादल महल जो कि सोनार दुर्ग में है, सोनारगढ़ कहाँ है? जैसलमेर जिले में है। और इसमें जो बादल महल बना हुआ है यह rajasthan का सबसे ऊंचा भव्य महल है। तो याद रखेंगे कि सोनार दुर्ग में जो बादल महल है वह rajasthan का सबसे ऊंचा भव्य महल है और इसका निर्माण जो है सिलावटों ने करवाया था और उसके बाद इस महल को वैरी साल को भी भेंट कर दिया था 1830 ईस्वी में, ठीक है। तो हमने जो है अभी तक कितने बादल महल पढ़े हैं? चार बादल महल। एक कुंभलगढ़ में पढ़ा जो कि महाराणा प्रताप का जन्म होता है। दूसरा हमने बादल महल पढ़ा जूनागढ़ का, जहां सोने चांदी का काम होता है, तो वह हम याद रख सकते हैं। जूनागढ़ को जमीन का जेवर भी कहते हैं, तो वहां याद हो जाएगा, सोना और चांदी के काम के लिए प्रसिद्ध है। तीसरा हमने नागौर दुर्ग में जो बादल महल है उसके बारे में पढ़ा, कलाकारी के लिए प्रसिद्ध है। और जैसलमेर का जो सोनार दुर्ग है, सोनारगढ़, उसमें जो बादल महल है वह rajasthan का सबसे ऊंचा भव्य महल है, ठीक है। तो ये चीज आप याद रखेंगे। अगला देखिए हवा महल, इंपॉर्टेंट है, कई बार यहाँ से क्वेश्चन जो है वो आया हुआ है, कई बार वास्तुकार का नाम पूछ लिया गया है, तो कई बार जो है डेट पूछ ली गई है कि हवा महल का निर्माण जो है किस सन को हुआ।
हवा महल कहाँ है? जयपुर में है, देखा होगा सभी ने। इसका निर्माण जो है 1799 ईस्वी में सवाई प्रताप सिंह ने अपनी रानियों को गणगौर की सवारी दिखाने के लिए करवाया था। ठीक है, याद रखेंगे क्यों करवाया था। सवाई प्रताप सिंह ने अपनी रानियों को गणगौर की सवारी दिखाने के लिए जयपुर में 1799 ईस्वी में हवा महल का निर्माण करवाया था। डेट जो है वह भी एग्जाम में आ चुकी है। हवा महल के वास्तुकार हैं लालचंद उस्ता और यह लाल पत्थरों से निर्मित है। अब देखिए हवा महल के बारे में तो कई बार बहुत सारे क्वेश्चन आए हुए हैं। किससे निर्मित है ये? लाल पत्थरों से। इसमें कुल कितनी खिड़कियां हैं? नौ सौ तिरपन, ये भी पूछा जा चुका है। कितने जाली और झरोखे हैं? तीन सौ तिरपन। यह पांच मंजिला है, ये भी आ चुका है। नीचे से ऊपर क्रम से इसमें पांच मंदिर बने हुए हैं। जो पांच मंजिला है तो उसमें नीचे से लेकर ऊपर तक जब हम जाते हैं तो इसमें पांच मंदिर हैं, जिसमें शरद मंदिर सबसे नीचे है, उसके बाद जो है रतन मंदिर है दूसरी मंजिल पर, तीसरे में विचित्र मंदिर है, प्रकाश मंदिर है और सबसे ऊपरी वाली जो मंजिल है उसमें हवा मंदिर है। ठीक है, इसकी जो आकृति है वह कृष्ण के मुकुट के समान है। जैसा कि आप देख रहे हैं, मुझसे इसी तरीके से ये बना, तो मैंने इसे बनाने की कोशिश की कि डायग्राम जो है वो आप लोगों के एग्जाम में थोड़ा सा माइंड में आ जाएगा कि कृष्ण के मुकुट के समान जो है कौन सा महल है, याद रखेंगे हवा महल। ठीक है, पिरामिडानुकार भी है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, ये तो था जयपुर का हवा महल। एक और हवा महल है जो कि खेतड़ी झुंझुनू में है, इसे शेखावटी का हवा महल कहते हैं। तो अगर एग्जाम में आता है शेखावटी का हवा महल जो है कहाँ है, तो आप बिल्कुल भी जयपुर नहीं करेंगे, क्योंकि यह महल कहाँ पर है? खेतड़ी झुंझुनू में है। खेतड़ी का हवा महल इसे कहते हैं, rajasthan का दूसरा हवा महल कहते हैं। पहला हवा महल कौन सा है? प्रताप सिंह के द्वारा बनाया गया जयपुर का हवा महल। rajasthan का मिनी हवा महल इसे कहते हैं क्योंकि यह उससे छोटा है। और महाराजा भूपाल सिंह ने ग्रीष्म काल में विश्राम गृह के रूप में इसका निर्माण करवाया था। ग्रीष्म काल में यहाँ पर विश्राम कर सकें, क्योंकि हवा महल होता ही ऐसा है कि यहाँ हवा जो है उसका आवागमन अच्छे से हो। तो यहाँ पर भूपाल सिंह ने ग्रीष्म काल में विश्राम गृह के रूप में इसका निर्माण करवाया था। तो आपने अभी तक एक ही हवा महल के बारे में पढ़ा होगा। तो चलिए अब हम तीसरे हवा महल के बारे में जानते हैं। एक हमने जयपुर में देखा, जो कि जयपुर में किसने बनवाया? सवाई प्रताप सिंह ने।
दूसरा हवा महल जो है वह कहाँ पर है? खेतड़ी झुंझुनू में। इसका निर्माण जो है वह किसने करवाया था? तो इसका निर्माण करवाया था भूपाल सिंह ने। और तीसरा जो हवा महल है यह है कोटा में, इसका निर्माण महाराव राम सिंह सेकंड ने करवाया था। तो एग्जाम में यदि आता है राम सिंह सेकंड ने कौन से हवा महल का निर्माण करवाया था, तो याद रखेंगे कोटा में जो हवा महल है उसका निर्माण करवाते हैं राम सिंह सेकंड। तो चलिए आज का वीडियो जो है यहीं पर समाप्त करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट महल के बारे में पढ़ेंगे, तो तब तक आप इनको करिएगा रिवाइज। Thank you.